तो हेलो गाइस, तो आज का जो हमारा वीडियो है ना बहुत ही मतलब सबसे अलग के वीडियो है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज का जो टॉपिक है सबसे पहले सीखेंगे क्या, तो सबसे पहले आज का टॉपिक में हम सीखेंगे कि शिरा विन्यास क्या होता है। थोड़ी सी हम पेन की कलर चेंज करते हैं। तो सबसे पहले समझेंगे हम मध्य शिरा और इसके बाद समझेंगे शिरा विन्यास और इसके बाद हम समझेंगे जालिका रूपी शिरा विन्यास और इसके बाद हम समझेंगे समानांतरण या कह सकते हैं समांतर शिरा विन्यास। तो गाइस आज का जो वीडियो है सबसे अलग है और आगे बढ़ने से पहले भाई का नाम जान लो, मेरा नाम है पप्पू और आप देख रहे हो हमारा यूट्यूब चैनल SCIENCE MAHAL। तो चलिए इस वीडियो स्टार्ट होता है और स्टार्ट करने से पहले आपको तो मैं यह क्लियर करूंगा, अगर आपको थोड़ा सा भी नहीं समझ आएगी तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिख कर जा सकते हैं। तो सबसे पहले इसको मध्य शिरा को समझने के लिए सबसे पहले आपको तो पति पता होनी चाहिए। तो गाइस जब ऐसा थोड़ी ना है कि सभी को तो पति पता ही पता होगा। तो madhy Shira को समझने से पहले मैं आपको समझाता हूँ कि शिरा आखिर होता क्या है। क्लियर? आपको घबरानी नहीं है, मैं आपको जो समझाऊंगा सिर्फ आपके ही लिए मैं बनाता हूँ वीडियो, ठीक है। तो यहाँ पर आप बारीकी से देखिएगा सबसे पहले आखिर शिरा होता क्या है। तो जैसा कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, शिरा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शिरा का जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है, आप देखिए। तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि पत्ती की सतह पर रेखा के समान आकृति को हम कहते हैं शिरा। गाइस ये आपको समझ नहीं आई होगी क्योंकि आप सब पति जानते हैं। जी हाँ, आप सब जानते होंगे पत्ती जो होता है कुछ इस प्रकार की होती है। तो आप सबको पता है कि पत्ती पर बहुत सारे ऐसे चिन्ह मिलते हैं। यहाँ पर बहुत सारे आपको रेखा मिल रहे हैं, जैसा कि आपको ये और थोड़ी सी पेन की करिया कर लेते हैं कलर, ठीक है। तो यहाँ पर करिया, यहाँ पर ये और यहाँ पर ये और यहाँ पर आपको ये चिन्ह दिख रहा है, ये आपको चिन्ह आसानी से दिख पड़ रहा है। गाइस यह जो चिन्ह आपको आसानी से दिख पड़ रहा है ना, यही तो है आपको सिरा। तो गाइस क्या आपको सिरा समझ आई कि नहीं आई? अगर सिरा समझ में आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर देना और आगे की ओर हम समझते हैं। तो सिरा आपको समझ आई कि नहीं आई कि पत्ती पर जो चिन्ह चिन्ह है जो आपके रेखा के समान है वे आपको क्या है, वही तो आपके क्या है, एक सिरा है। तो आपको सिरा तो समझ पड़ गई होगी। अब हम समझते हैं आगे की बातें, और अगर आप लिखना चाहते हो मेरे प्यारे साथी तो आप यहाँ पर वीडियो रोक कर लिख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आगे की बातें देखिए क्या है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो गाइस यहाँ पर आगे की बातें क्या है, तो मध्य शिरा। अब बात आती है यार कि मध्य शिरा आखिर होती क्या है। तो मध्य शिरा क्या होती है आप यहाँ पर समझिएगा, गौर कीजिएगा बातों पर, मैं जो समझाऊंगा बहुत ही बारीकी से समझाऊंगा, क्योंकि मेरा ही नाम है पप्पू गुरु। ऐसे तो लोग मुझे पप्पू भाई ही कहते हैं, बट पप्पू गुरु मारिएगा ना तभी आपको आएगा यूट्यूब पर, ठीक है। तो जैसा कि आपको मध्य शिरा समझना है तो मध्य शिरा का जो परिभाषा है गाइस कुछ इस प्रकार के आप देख सकते हैं कि बीच के एक मोटी सी शिरा को हम कहते हैं मध्य शिरा। तो गाइस ये आपको परिभाषा आप लिख लेना और आप समझते हैं यह पत्ती पर। यहाँ पर आपको मोटा मोटा ये यह जो दिख रहा है ना, बीच का यह जो सिरा है ना, यही आपको कहलाता है मध्य शिरा।
तो यह आपको आसानी से आ चुकी होगी। तो यहाँ पर अगर आप लिखना चाहते हो तो मेरे प्यारे साथी आप लिख सकते हैं। आगे की बातों को देखती हम, देखिए अब हम क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब समझने वाले हैं शिरा विन्यास। तो गाइस हमको तो सिरा पता ही है, सिरा तो हमको पता ही है। अब हम समझते हैं विन्यास। तो गाइस यहाँ पर आप परिभाषा जो है कुछ इस प्रकार की है, आप देखने का प्रयास कीजिए। परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि पत्तियों पर सिराओं द्वारा बनाया गया डिजाइन को हम कहते हैं गाइस शिरा विन्यास। तो यहाँ पर आप पत्ती पर देख सकते हैं कि यार बहुत सारे ऐसे डिजाइन बनाए हुए हैं, किस चीज़ का, तो सिरा का। तो सिरा का यह डिजाइन जो बनाया गया है ना, यही पूरे डिजाइन को हम कहते हैं गाइज क्या, आपको शिरा विन्यास कहते हैं। तो क्या आपको शिरा विन्यास आई कि नहीं आई? आई हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना और आगे की ओर हम देखते हैं। तो शिरा विन्यास आपको क्लियर हो चुका होगा। आगे के बातों को हम समझते हैं। शिरा विन्यास आई कि नहीं आई कि पत्ती पर जितने भी चिन्ह है ना, जितने भी रेखा है पत्ती पर, वे आपको क्या है, शिरा विन्यास है। ठीक है, तो अब हम समझते हैं क्या यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, जालिका रूपी शिरा विन्यास। अब बात आती है कि यहाँ पर आप देखिए गौर से, गौर कीजिएगा बातों पर, क्योंकि थोड़ी सी गलतियाँ बहुत सताती। यहाँ पर आप देख सकते हैं शिरा विन्यास तो हम जान चुके हैं कि शिरा विन्यास क्या होता है। तो पत्ती पर बनाया गया डिजाइन को हम किसी, मतलब कैसा भी डिजाइन हो, हमें उसे मतलब नहीं है। गाइस यहाँ पर शिरा विन्यास हम किसको कहेंगे, अगर पत्ती पर डिजाइन होगा ना तो उसको हम कहेंगे शिरा विन्यास। तो यहाँ पर बात आती है जालिका रूपी शिरा विन्यास। तो यार आप जाली का, जाली समझ रहे हैं, जैसे मछली मारने वाली जालियाँ होती है, उसी टाइप के यार अगर किसी भी पत्ती पर अगर जाली के समान आपको डिजाइन देखने को मिलेगा ना, तो वही तो है आपको जालिका रूपी शिरा विन्यास। तो गाइस जालिका रूपी शिरा विन्यास आप समझे या नहीं समझे, तो जालिका रूपी शिरा विन्यास किसको कहेंगे, यदि गाइस पत्ती पर मध्य शिरा के दोनों ओर जाल जैसा हो, जैसा कि आपको चित्र में आपको देखने, जैसा यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो चित्र है कुछ इस प्रकार की है। तो इस चित्र को हम थोड़ा सा ना क्लियर करते हैं ताकि हम आपको समझा सकें। ओहो, तो यहाँ पर मैं इसको यहाँ पर ये मैंने साफ कर दिया है। देखिए यार यह क्या है, पत्ती है, और पत्ती की यह जो क्या है madhy Shira है। थोड़ी सी पेन की कलर हम करिया करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दूसरा कलर कर लिया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पत्ती का मध्य सिरा है, परिभाषा क्या था कि पत्ती के मध्य सिरा के इधर उधर क्या है, जा, थी जाल के समान हो। तो यहाँ पर इस तरह से आपको जाल के समान आपको देखने को मिलेगा, मतलब इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो आप मतलब जाल के समान देखने को मिलेगा, तो ये आपको क्या कहलाएगा दोस्तों, जालिका रूपी शिरा विन्यास। तो आपका जो आपका यह जो है, आपको यह समझ आई कि नहीं आई, जालिका रूपी शिरा विन्यास किसको कहेंगे, यदि डिजाइन मध्य शिरा के दोनों ओर जाल जैसा हो, ठीक है। अगर आपको जाल जैसा किस किस पत्तियों में होता है तो आप जैसा कि यहाँ पर उदाहरण में देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है और आसानी से आप देख के लिख सकते हैं।
जैसा कि बरगद की पत्तियां होती है और आम की पत्तियां होती है और कटहल की पत्तियां होती है, ये सब की पत्तियां में ना मेरे प्यारे साथी क्या होती है ना कि आपको बहुत सारे जाल मिलेंगे। पत्तियों के जो बीचे बीच का जो सीरा होता है ना, बीचे बीच का जो सीरा होता है उसके इधर गिधर यानी अगल बगल क्या होंगे, बहुत सारे आपको जाल मिलेंगे। तो आप देख लीजिएगा और आप समझ लीजिएगा, ठीक है। तो आगे की बातों को देखते हैं कि आगे हम और भी चीज़ों को क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आगे हम क्या सीखने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देखिए तो लिखा क्या हुआ है, समांतर, यहाँ पर लिख सकते हैं समानांतरण, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो शिरा विन्यास किसे कहते हैं? तो गाइस यहाँ पर इतना दूर तो आपको पता है, पता है ना। तो अब समझना क्या है समानांतर। तो यार आप सबको तो पता ही है कि हमारा पति पर क्या होता है कि अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा जो है कुछ इस प्रकार के है, आप देखिए परिभाषा क्या लिखा हुआ है, अगर पति पर सिरा एक दूसरे के समान हो, जैसा कि आप सबको सीधा सीधा देखने को मिलेगा, जैसा कि आप सब घास देखे होंगे तो घास की जो पत्तियां होती है ना उस पर आपको इस तरह से आपको देखिए, ये आपको हम समझाते हैं पत्ती की किधर गई पत्ती, हाँ यह जो हमारा पत्ती है, ओहो यह जो हमारा पत्ती है, इस पत्ती में जो सिरा होंगे ना दोस्त, इस तरह से आपको देखने को मिलेंगे, सीधा सीधा आपको देखने को मिलेंगे। तो ऐसे सिरा को हम क्या कहते हैं, समानांतर शिरा विन्यास कहते हैं। तो आपको समझ आई कि नहीं आई? अगर आप इसको देखना चाहते हैं कि किस किस पत्तियां पर होती है, जैसे कि आप यहाँ पर उदाहरण में देख सकते हैं धान, गेहूं और घास आदि, ठीक है। तो यार आज का जो वीडियो था यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको भाई का वीडियो पसंद आता है तो आप इसको, इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि छोटे चैनल को यार सपोर्ट की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो मिलता है भाई आपका नेक्स्ट वीडियो में, और बने रहना और जुड़े रहना और एक कमेंट ज़रूर करना, और हो सके तो आप अपने दोस्तों के ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है।